किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त राकेश। आप देख रहे हैं Agriculture Star यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने वाले हैं धान की वेराइटियों के बारे में। आप सभी लोगों को पता ही है कि धान की कई प्रकार की वेराइटियां हैं और ज़्यादातर किसान भाई कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी वेराइटियां हमें लगाना है। और वैसे तो सभी प्रकार की वेराइटियां बेस्ट होती है, लेकिन कुछ वेराइटियां हैं जिनका कि उत्पादन काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी वेराइटियाँ धान की बेस्ट हैं। तो हम बात करेंगे आज धान की परमल वेराइटियों के बारे में और साथ ही हाइब्रिड वेराइटियों के बारे में, बासमती वेराइटियों के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे धान की परमल वेराइटियों के बारे में। जैसा कि आपको पता ही है कि जहाँ धान की जो देसी वेराइटियाँ होती है उनका स्वाद खाने में बहुत ही अच्छा होता है और हाइब्रिड वेराइटियों के मामले में, स्वाद के मामले में देसी वेराइटियाँ अच्छी होती है। तो देसी वेराइटियों की अगर बात करें तो सबसे पहले हम जाएंगे पी आर एक सौ इक्कीस के बारे में। पी आर एक सौ इक्कीस जो कि एक मीडियम वेराइटी है और 140 दिन में पककर तैयार हो जाती है। और अगर एक एकड़ की हम अगर बात करें तो उत्पादन इसमें 30 क्विंटल का हमें मिल जाता है। नंबर दो पर पी आर एक सौ चौदह, ये जो वेराइटी है ये लंबे समय की वेराइटी है, काफ़ी लंबे टाइम में आती है, 145 से 50 दिन में पककर तैयार हो जाती है और 30 से 35 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन हो जाता है। जो इसका दाना होता है वो बहुत ही मजबूत होता है, चावल इसका बहुत ही मजबूत माना जाता है। नंबर तीन पर पी आर एक सौ सत्ताईस जो कि लंबे समय की वेराइटी है, 150 दिन में पककर कंप्लीट हो जाती है और 28 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। साथ ही ये थोड़ी कम हाइट वाली वेराइटी होती है और जो हाइट कम लेती हैं तो आंधी तूफान के कारण गिरने की समस्या नहीं होती है। उसके बाद हम बात करेंगे चार नंबर पर पी आर एक सौ छब्बीस के बारे में। ये सबसे कम समय की वेराइटी है और जो किसान भाई दो फसल लेना चाहते हैं, तीन फसल लेना चाहते हैं, फटाफट वो इस वेराइटी का चुनाव कर सकते हैं। ये 125 दिन में पक्के तैयार हो जाती है और थोड़े कम पानी वाली वेराइटियाँ हैं। अब उसके बाद हम बात करेंगे 201 वेराइटी की, जो कि रोग प्रतिरोधक के बारे में अच्छी मानी जाती है और 32 से 35 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। और ये ब्लैक राइस होता है। ये जो वेराइटी है काले राइस की वेराइटी है। चलिए ये देसी वेराइटियाँ हो गई। अब हम बात करेंगे कुछ हाइब्रिड वेराइटियों के बारे में।
हाइब्रिड वेराइटियाँ सबसे पहले बात करेंगे चौंसठ चौवालीस, जो कि बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है और 140 दिन में पक्के तैयार हो जाती है। उसी के बाद नंबर दो पर पायोनियर सत्ताईस पी इकतीस, ये भी 128 दिन से 135 दिन में पक्के तैयार हो जाती है और थोड़े लंबे समय की वैरायटी है। उसके बाद बात करेंगे सवा एक सौ चौंतीस वेराइटी, पैंतीस क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है और ये भी स्मॉल हाइट की वैरायटी होती है जो कि गिरती नहीं है। उसके बाद जे के आर एच बयासी वेराइटी, जो कि एक रोग प्रतिरोधक वेराइटी है और 135 से 140 दिन में पक्के तैयार हो जाती है और 32 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। और सबसे लास्ट में बात करेंगे बायर की अराइज कंपनी के बारे में। अराइज इकसठ उनतीस, जो कि 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है मात्र, और कम पानी वाली और कम समय वाली वैरायटी है और 28 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन दे देती है। तो ये थी कुछ देसी और हाइब्रिड वैरायटियाँ। अब हम बात करेंगे बासमती वैरायटियों के बारे में। सबसे पहले नंबर पर बासमती वैरायटी के जो है वो है सत्रह अट्ठाईस, जो कि 20 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है और 140 से 45 दिन में पककर तैयार हो जाती है। उसके बाद पूसा बासमती सत्रह अट्ठारह, ये भी 135 से 40 दिन में पककर तैयार हो जाती है और 18 से 20 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। उसके बाद बासमती 10 बेस्ट क्वालिटी राइस होता है और 15 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन हो देता है। ये इसका जो राइस होता है वो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का होता है और इसका थोड़ा बिकने में रेट आपको अच्छा मिल जाएगा। उसके बाद पूसा पंद्रह जीरो नौ जल्दी लगाने वाली वैरायटी है और अठारह से बीस क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। सबसे लास्ट में बात करेंगे पूसा ग्यारह इक्कीस के बारे में, जिसे कि बासमती का राजा भी कहा जाता है और इस पर बीमारियों का अटैक भी कम होता है और 140 से 42 दिन में पककर तैयार हो जाती है। 20 से 22 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है, पराली में बेस्ट होती है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की वैरायटी होती है। तो यह थी चावल की कुछ देसी हाइब्रिड और बासमती वैरायटियाँ। अन्य फसलों के बीजों के लिए या फिर दवाइयों की जानकारी के लिए, खाद की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए और अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप उसे लाइक भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और नई जानकारी के साथ और नए किसान के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, धन्यवाद।